हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आज UPPSC Latest News लेकर के आऊँ। जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, स्केलिंग नॉन स्केलिंग लेकर के कोर्ट में कई बार केस किया जा चुका था, पर कोई भी केस एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा था, पर आज केस एक्सेप्ट कर लिया गया। जी हाँ फ्रेंड्स, आज स्केलिंग नॉन स्केलिंग का केस एक्सेप्ट कर लिया गया। जैसे कि आप लोग जान रहे हैं, जब से दो हज़ार अठारह का मेंस रिजल्ट आया था तब से सारे कैंडिडेट्स परेशान थे जो मेंस से बाहर हो गए। वो ये कंफ्यूज थे कि उनका स्केलिंग में कितना बढ़ा घटा कुछ पता नहीं चल रहा है, लोग स्कोर शो नहीं करते और स्केलिंग कर देते हैं या नहीं करते तो भी कुछ नहीं पता चल पाता है, तो कुछ क्लियर नहीं हो पाता है। तो इसलिए फ्रेंड्स इस इस पे कई बार केस किया गया पर एक्सेप्ट नहीं किया गया था, लेकिन आज एक्सेप्ट कर लिया गया, ऐसा खबर आ रहा है फ्रेंड्स। कल आपको न्यूज़पेपर में हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएगा। वैसे लगभग नाइन्टी नाइन परसेंट कन्फर्म है कि केस एक्सेप्ट आज कर लिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर ये केस एक्सेप्ट कर लिया जाता है, अगर केस कैंडिडेट्स जीत जाते हैं तो इसका इफेक्ट सारी भर्तियों पड़ने वाला, अठारह उन्नीस बीस तीनों भर्तियों पड़ने वाला फ्रेंड्स, जो बहुत फ़ायदेमंद होगा सभी कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि आपका जानने का हक है। जब आप स्केलिंग कर रहे हैं, मतलब आयोग जब स्केलिंग कर रहा है तो कैंडिडेट्स क्यों दिखा नहीं रहा है कि कितना रॉ स्कोर है और कितना स्केल्ड स्कोर है। दिखाना चाहिए, बताने सब कुछ करना चाहिए ताकि पता चल सके कैंडिडेट्स का स्कोर क्या है। अदरवाइज ऐसे कोई ऐसे क्या होगा, कन्फ्यूजन बना रहेगा और आयोग हमेशा सवालों के घेरे में बना रहेगा। वैसे अभी भी आयोग सवालों के घेरे में लगातार बना हुआ पिछले दो तीन साल आप देख रहे हैं। जैसा अभी जैसा क्या हुआ है, पीसीएस दो हज़ार बीस का जो प्रीलिम्स का रिजल्ट आया है वो भी लेके विवादों में चल रहा है, उसका रिजल्ट भी वहाँ पे क्या है, कट ऑफ का काफ़ी मैटर चल रहा है, अभी विवाद चल रहा है। इसको क्या हुआ है, रिजल्ट को रिवाइज़ किया गया है, बट जो रिवीजन हुआ है रिजल्ट में उसका कोई खास इफेक्ट नहीं पड़ा है कट ऑफ पे। ठीक है, खास का बिल्कुल इफेक्ट नहीं पड़ा है। मैं दिखाता हूँ रिजल्ट में क्या लिखा हुआ रिजल्ट में देख लीजिए, फिर कट ऑफ पे क्या विवाद मैं वो बताऊँगा। ठीक है, ये देखिए, तो लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश संख्या छत्तीस एक अट्ठाईस पी सी एस प्रारंभिक दो हज़ार बीस अति छः दो हज़ार बीस इक्कीस दिनांक प्रयागराज चौबीस नवंबर दो हज़ार बीस प्रेस विज्ञप्ति। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा सामान्य चयन प्रारंभिक परीक्षा दो हज़ार बीस के दिनांक इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस को घोषित प्रारंभिक परीक्षा परिणाम के संबंध में जारी प्रेस विज्ञप्ति दिनांक इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस के क्रम में सूचित किया जाता है कि प्रश्नगत परीक्षा में सम्मिलित विशिष्ट अर्हता के पदों श्रम प्रवर्तन अधिकारी तथा बाल विकास परियोजना अधिकारी के प्रश्नगत परीक्षा के विज्ञापन में अंकित पद क्रमांक तथा ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया में प्रदर्शित पद क्रमांक में भिन्नता होने के कारण संदर्भित पदों हेतु निर्धारित अनिवार्य शैक्षिक अर्हता धारित करने वाले एवं उन पदों के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों का सही डेटा तकनीकी त्रुटि के कारण उपयोग में न लाए जा सकने के फलस्वरूप उपरोक्त दोनों पदों ग्रुप हेतु घोषित प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में विसंगति उत्पन्न हो जाने का तथ्य संज्ञान में आने पर माननीय आयोग द्वारा उपरोक्त दोनों पदों ग्रुप हेतु दिनांक इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस को घोषित प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम को निरस्त करते हुए उपरोक्त दोनों पदों ग्रुप हेतु प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित परिणाम घोषित किया गया है। तो फ्रेंड्स, आप सोचिए, आयोग इतना व्यस्त है कि एक रिजल्ट सही से नहीं दे सकता है कि मतलब कि वो डेटा नहीं मिला पा रहा है, अपना बोल दे रहा है टेक्निकल एरर हो जा रहा है, मतलब तकनीकी समस्या बता दे रहा है। तो आप सोच सक नहीं सकते हैं क्या हो रहा है आयोग में। अब तो आयोग सवालों घेरे में घिरता ही जा रहा है, क्योंकि लोग अचानक रात में रिजल्ट दे रहे हैं, उसे नॉर्मली आठ साढ़े तक रिजल्ट दे देते हैं ये लोग, लेकिन ग्यारह रिजल्ट दे रहे हैं। इसका क्या मतलब निकल रहा है आप खुद सोचिए फ्रेंड्स। ठीक है, तो मतलब कि सवालों घेरे में घिरते जा रहा है। अब ये यहाँ पे ये रिवाइज हुई, इसका कट ऑफ पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ा है। ठीक है, परिणाम सर्वसाधारण के अवलोकनार्थ आयोग कार्यालय के सूचना पट पर चस्पा कर दिया गया तथा आयोग की वेबसाइट पर भी उपलब्ध है। प्रश्नगत प्रारंभिक परीक्षा परिणाम के संबंध में शेष शर्तें यथावत रहेंगी। जगदीश सचिव, यानी बाकी कोई चेंजेस नहीं हुआ है, ठीक है। लेकिन फिर भी इसके बाद क्या प्रॉब्लम हुआ है कट ऑफ का फ्रेंड्स, कट ऑफ में ये कन्फ्यूजन बना हुआ है, जो प्रॉब्लम चल रहा है कि कुछ लोग छियासी सतासी क्वेश्चन में पास हो गए हैं, कुछ लोग नब्बे इक्यानवे पे भी बाहर हो गए हैं। तो ये काफ़ी कन्फ्यूजन बना हुआ है। पिछले बार के रिजल्ट में भी ऐसा ही हुआ था और आयोग के रिजल्ट में हमेशा ऐसा हो रहा है पिछले दो तीन सालों से, जो काफ़ी ख़राब है। अगर लोग आंसर की वगैरह ओपन कर देते पूरा तो बहुत अच्छा रहता, ताकि क्लियर हो सकता कि कुछ पता चल सके कौन कैंडिडेट कितना मार्क्स पा रहा है। ऐसा यूपीएससी भी नहीं करता, लेकिन यूपीएससी में इतना कंफ्यूजन कभी क्रिएट नहीं होता जितना यूपीपीएससी में होता है, जितना स्टेट पीएससी में होता है। क्यों होता है? ये लोग बार बार आंसर की रिवाइज करने से कंफ्यूजन बन जाता है। मैं आप लोगों को पहले ही बोला था फ्रेंड्स कट ऑफ के बारे में कि आपका अगर एक सौ पच्चीस से प्लस स्कोर है तो आप सेफ जोन में हैं और आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा, आप मेंस का प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वो तो सेफ जोन में है ही अभी भी, लेकिन फ्रेंड्स उससे कम कितना गया ये कन्फर्म नहीं हो पा रहा अभी तक, क्योंकि कुछ लोग जब बता रहे छियासी वाले पास हो जा रहे, कुछ लोग नब्बे वाले फेल हो जा रहे हैं, बाहर हो जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपसे ये कहूँगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपका स्कोर कितना है या फिर क्वेश्चन कितना, राइट क्वेश्चन कितना है और आपका रिजल्ट क्या आया, आप पास हुए या नहीं पास हुए, मतलब क्वालिफाई हुए डिस्क्वालीफाई हो गए, कमेंट कर जरूर बताएं फ्रेंड्स, ताकि एग्जैक्ट कट ऑफ का अंदाज़ा लगाया जा सके कि सच में गया कितना है, आखिर कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। ये छियासी वाले मुझे विश्वास नहीं हो रहा इतने कम पे कट ऑफ बन सकता है कैसे, लेकिन आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे तो कंफर्मेशन मिल जाएगा एक तरीके से कि हाँ कट ऑफ कितना क्या है या उनकी बात सही है, आखिर क्या मतलब किसी के पास कोई वेरीफाइड प्रूफ है क्या कि हम कंफर्म कर सके वो सही बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहूँगा कमेंट कर जरूर बताएं कि आपका रिजल्ट क्या है और आपका स्कोर क्या है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.